क्या आपको भी excel में सिर्फ कुछ पर्टिकुलर सेल्स को प्रोटेक्ट करना है और आप नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि excel तो पूरी शीट प्रोटेक्ट कर देता है? तो आज इस वीडियो में मैंने वही ट्रिक शेयर की है कैसे आप excel के सिर्फ लिमिटेड सेल्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं जिसमें आपने काम किया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए और अगर आप नए यूजर हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। गाइस मेरे पास इतनी बड़ी शीट है जिसमें से मुझे सिर्फ इन सेल्स को लॉक रखना है और प्रोटेक्ट रखना है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे? अब excel में प्रोटेक्ट शीट का ऑप्शन तो है, लेकिन वो क्या करता है, आपकी पूरी शीट को प्रोटेक्ट कर देता है, बट मुझे तो सिर्फ लिमिटेड सेल्स प्रोटेक्ट रखने हैं। तो आपने सबसे पहले क्या करना है, अपनी पूरी शीट को सेलेक्ट करना है ट्रायंगल के बटन से, या फिर आप कंट्रोल ए प्रेस करके भी अपनी पूरी शीट को सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपने प्रेस करना है कंट्रोल वन। जैसे ही आप कंट्रोल वन प्रेस करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जिसमें लिखा होगा फॉर्मेट सेल्स। फॉर्मेट सेल्स आप कंट्रोल वन से भी प्रेस करके कर सकते हैं, बाकी आपको राइट क्लिक में भी फॉर्मेट सेल्स का ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपने क्या करना है, सबसे लास्ट में आपको मिलेगा प्रोटेक्शन। प्रोटेक्शन में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, लॉक्ड और हिडन। आपको फिलहाल दोनों ही ऑप्शन पे अनचेक करना है। अब अनचेक क्यों करना है? क्योंकि excel बाय डिफॉल्ट आपको सारे के सारे excel के सेल्स लॉक्ड देता है, इसीलिए आप रिव्यू टैब में जाके जो प्रोटेक्ट शीट पे पासवर्ड देते हैं आप अपनी शीट को प्रोटेक्ट कर पाते हैं। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें हमारे सारे के सारे excel सेल्स को अनप्रोटेक्ट में रखना है। अब आपको क्या करना है, ओके प्रेस करना है। ओके प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं अभी मेरे सारे सेल्स जिनमें फॉर्मूला लगा है ये सारे अनप्रोटेक्ट है, मैं इन्हें प्रोटेक्ट नहीं कर सकती। अब हमें क्या करना है, जितने सेल्स को हमें प्रोटेक्ट करना है या आपको प्रोटेक्ट करना है, आपको उन्हें सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको सेम शॉर्टकट कीज का यूज करना है, control A, control one, control one में प्रोटेक्शन पे जाना है। प्रोटेक्शन पे जाने के बाद आपने अपने दोनों ऑप्शंस को अगेन टिक रखना है। अगेन टिक क्यों रखना है? रीजन ये कि हमें सिर्फ इतने ही सेल्स को लॉक रखना है ताकि वो ही प्रोटेक्ट हो पाए, कोई और प्रोटेक्ट ना हो पाए। और हिडन पे हम इसलिए क्लिक रखने हैं ताकि हमारी फॉर्मूला बार में हमारा फॉर्मूला भी शो ना हो, ताकि उसे कोई कॉपी ना कर पाए। तो अब जब ये दोनों के दोनों ऑप्शन हमने टिक रखे, हमें क्या कर देना है, इसे ओके। अब ओके करने के बाद हमें सिंपली रिव्यू टैब में जाना है। रिव्यू टैब में जाने के बाद हमें प्रोटेक्ट शीट को सेलेक्ट करना है। प्रोटेक्ट शीट में जाके आप अपनी चॉइस का कोई भी पासवर्ड दे सकते हैं। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे दे देना है सिंपली पासवर्ड। हम यहाँ पासवर्ड देते हैं, पासवर्ड आप अपनी चॉइस का कोई भी दे सकते हैं। तो अब यहाँ पासवर्ड देने के बाद अगर मैं अपने बाकी सेल्स में काम करूंगी तो कोई भी काम कर सकता है, लेकिन अगर मैं इन वाले सेल्स में काम करूंगी तो इनमें कोई भी काम नहीं कर सकता। लेकिन अब यहाँ क्या होगा, अगर मैं इसे कॉपी करती हूँ और दूसरी शीट पे जाके पेस्ट करती हूँ तो कोई भी उसको कॉपी पेस्ट कर सकता है। तो मुझे ये कॉपी पेस्ट का एक्सेस भी सामने वाले से छीनना है। तो अब हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, जब हमने इन्हें प्रोटेक्ट किया था, प्रोटेक्ट करने में पासवर्ड जब आपने दिया था, पासवर्ड से पहले आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेलेक्ट लॉक्ड सेल, इसे यहाँ पे अनचेक रखना है। और अब जाके अगर आप यहाँ पे पासवर्ड देंगे तो अब यहाँ पे आप देखिए मिरर बन चुका है, मैं इसे सेलेक्ट ही नहीं कर पा रही हूँ। इन पोर्शन को तो सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अब जब ये सेलेक्ट ही नहीं होंगे तो सामने वाला इसे कॉपी पेस्ट भी नहीं कर पाएगा। इट मीन्स कि फाइनली आपने अपने सेल्स को इस तरीके से लॉक कर दिया है, ना तो कोई एडिट कर पाएगा, ना कोई कॉपी पेस्ट कर पाएगा, ना ही कोई व्यू करके आपके फॉर्मूलेज को देख पाएगा। यहाँ पे सिर्फ आपका डेटा एक मिरर की तरह व्यू में आ चुका है। तो it means these are the fully protected cells. Hope आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जल्दी से कर दीजिए।